है यावरेबान आज हम देखेंगे नौकष टूर्णामेंट के लिए फिक्चर कैसे बनाए और टीम्स के लिए तो हम यहाँ पे 11 टीम्स का बनाएंगे तो यह रहा कुछ स्टेप्स जो कि आपको फॉलो करना है जब भी आप नौकष टूर्नामेंट के लिए और टीम्स के लि लो किसके लिए क्या formula use करेंगे इससे आप आसानी से picture ड्रॉ कर लेंगे तो total number of teams इसको हम capital N से denote करेंगे जैसे कि हमने teams 11 नहीं है number of teams in upper half n plus 1 by 2 n क्या दिया है 11 है 11 plus 1 by 2 equals to 6 number of teams in lower half n minus 1 by 2 11 minus 1 by 2 equals to 5 तो इसी तरह देखा जाये तो number of y's total कितने देना है that means कितने teams को privilege देना है कि next round के लिए perform करें तो उसके लिए formula use किया गया है 2n minus n तो यह जो है यह number of teams के denote करता है और 2n निकालने के लिए याद रखना है जितने teams दी हुई है 11 teams दी हुई है इससे बड़ा हमको चाहिए 2 की power तो generally check करते हैं 2 की power कैसे निकालते हैं तो उसके लिए जैसे की 2 की power 1 2 की power 2 2 की power 3 2 की power 4 तो 2 की power and 2 हो जाता है 2 की power 2 4 2 की power 3 8 2 की power 4 16 तो आप चेक करो यहां पर highest power चाहिए 2 की तुदे की 11 से बड़ा जो है चूस करना है जैसे यहां पर 16 आ रहा है 11 से बड़ा तो इसके बीच में 11 और 11 जो है 8 और 16 के बीच में आ रहा है तो हम यहां पर 16 लेंगे क्योंकि यह उससे जादा power हो रहा है तो मैं higher power चूस करना है तो 2N की वाली यहां पर 2 की पावर 4 हो जाएगी यानि की 16 हो जाएगी तो जब हम 16 माइनस 11 करेंगे तो 5 आ जाएगा number of rounds के लिए जो 2 की पावर N आएगी वो यहां पर number of rounds होगा तो यहां पर 2 की पावर N कितनी है 2 की पावर N 4 दिया होगा है तो यहां पर number of rounds 4 हो गया number of 22 इन अपर half number of 22 जितनी आएगे उससे minus 1 upon 2 तो 5 आया था है यहां पर 5 minus 1 upon 2 किया तो 2 आ गया number of 22 in lower half number of 22 plus 1 upon 2 5 plus 1 by 2 equals to 3 आ गया number of matches निकालने के लिए total number of teams जितनी होंगी उससे 1 minus कर देंगे तो यहां पर 11 teams दी हुई तो उससे 1 minus किया तो 10 आ गया ऐसा ही हम यह formula यूज करके fixture बना लेंगे तो चलिए इसका fixture देखते हैं कि अब कैसे बनाएंगे तो simply आप लोग को पहले teams लिख लेना है और फिर number of rounds लिख लेने जैसे कि 4 number of rounds हमने निकाले थे तो round 1, round 2, round 3, round 4 ऐसे करके हमें लिख लेना है उसके बाद जितनी teams होंगी वो teams लिख लेनी हमने जैसे कि 11 teams का बनाना है तो हमने 11 teams यहाँ पे कर लिए उसके बाद हमें इसको divide करना है upper half और lower half के form में जैसे कि हमने formula लगाया था upper half और lower half के लिए तो जितनी value आएगी वैसे हमें divide करना है जब हमने upper half को formula लगाया था तो हमारा answer 6 आया था तो यहाँ पे 6 के बाद हम divide कर देंगे तो इतनी teams जोंगे वो हमारी upper half के हो जाएंगे और यह teams जो जाएंगे lower half के हो जाएंगे आप formula से match कर सकते हो lower half में भी इतनी ही आई होंगे तो बाइस देने का क्या procedure होता है जिस team को हम बाइस देंगे वो teams सीधे अगले round में खेलेगी first round में नहीं खेलेगी तो बाइस देने के लिए क्या तरीका होता है जो first by दिया जाता है वो lower half की last team को दिया जाता है second by जो होता है वो upper half की first team को दिया जाता है 3rd buy जो होता है lower half की first team को दिया जाता है fourth buy जो होता है upper half की last team को दिया जाता है फिर से fifth buy ऐसे ही मारा फिर से procedure start हो जाएगा जितनी में बाइस देनी होगी तो उसके बाद हमने बाइस दे दी अब हम matches करवाएंगे तो matches कराने simply है जिन को पारिस दे दिया वह तो पहले round में खेलेंगी नहीं सद्वाड ऐसे लिए तो पाकि टीम के बीच में मैच करवा लेंगे जैसे कि second और third के बीच में match करवा या fourth और fifth के मैच करवा या eight और nine के बीच में match करवा तो हम सब्सक्राइब कर लेंगे कि जब हमने फर्स वो सौरी सेकेंड और थर्ड टीम के बीच में मैच करवा है तो हमारी सेकेंड टीम विनर रही फोर्ट और फिफ्ट के बीच में करवा है तो फिफ्ट टीम विनर रही यह तो नाइन के बीच में मैच करवा है तो नाइन टी 10-11 मैच कर वा देखका बाएंगे, इसे हम सब्सक्राइब गारिंगे, इसे में फिफ रही, इसे में नाइन कारवा देखको पिर्स विए रही तो हम तो हम पिर तो हम Satie पुवे में रियंज ओ़िए